Welcome to tech unlock. इस वीडियो में हम देखेंगे relocatability of program and object modules. ठीक है, ओके। फर्स्ट पॉइंट है हमारा object module. ठीक है, आपको डायग्राम पता है, Program एग्जीक्यूशन की डायग्राम, उसमें मैंने ट्रांसलेशन दिखाया था। ठीक है, मतलब ट्रांसलेटर के बाद क्या आता है आपका object module आता है, और उसके बाद क्या आता है आपका लिंकर आता है, जो क्या बनाता है आपका बाइनरी Program बनाता है। ठीक है, पिछले वीडियो में हमने देखा बाइनरी Program में कौन से कौन से कंटेंट होते हैं। ठीक है, अब हम देखेंगे इस वीडियो में देखेंगे हम object module. ठीक है, जो ट्रांसलेटर के बाद बनता है। ठीक है, यहाँ पे देखिए first, the object module of a program contains all necessary information to relocate and link the program with other program. ठीक है, यहाँ पे देखिए object module में क्या होते हैं, नेसेसरी इंफॉर्मेशन होती है। किसकी नेसेसरी इंफॉर्मेशन होती है आपके relocate and link of the program. ठीक है, relocation की एंड लिंकिंग की Program से। अगर किसी को लिंक करना है हमें अदर Program से, तो इस वजह से यहाँ पे क्या होते हैं, relocation एंड लिंकिंग इंफॉर्मेशन होती है। ठीक है, link the program with other program. ठीक है, हमें लिंकिंग करनी पड़ती है अगर कोई एक्सटर्नल रेफरेंस होगा किसी Program में। ठीक है, यहाँ पे अगर इंटरेक्ट करना है तो यहाँ पे क्या लगता है हमें लिंकिंग लगता है। ठीक है, जैसे हमने अल्फा का एग्जाम्पल देखा था, जिस जो क्या था एक्सटर्नल रेफरेंस था आपके दूसरे Program में। ठीक है, Program पी में एक्सटर्नल रेफरेंस था, तो इस वक्त क्या लगता है हमें लिंकिंग इन्फॉर्मेशन लगती है, जो कहाँ पे होती है आपके object module में होती है। और relocation इन्फॉर्मेशन भी कहाँ होती है, मतलब रिलोकेट कहाँ पे होता है आपका, इस object module में होते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए डिटेल में देखेंगे हम। यहाँ पे देखिए नीचे, it consist of 4 components. ठीक है, यहाँ पे 4 कंपोनेंट काम करते हैं। यहाँ पे देखिए फर्स्ट है आपका Header, या सेकंड है Program, थर्ड है relocation एंड फोर्थ है आपका Linking table. ठीक है, फर्स्ट देखिए header. The header contains translated origin comma size and executable start address of the program. ठीक है, ट्रांसलेटेड ओरिजिन क्या होता है आपके Header में होता है। ठीक है, Header इस फील्ड में क्या होता है आपका ट्रांसलेटेड ओरिजिन। ठीक है, Program कहाँ से स्टार्ट हो रहा है वो एड्रेस ही आपका किसका एड्रेस होता है, ट्रांसलेटेड ओरिजिन का एड्रेस होता है, आपको पता है। जो इन्फॉर्मेशन कहाँ होती है आपके Header में होती है। साइज मतलब Program की साइज क्या है, और execution start address of the program. ठीक है, एग्जीक्यूशन स्टार्ट एड्रेस हमें लगता है। ठीक है, ये क्या होता है, हमने नीचे एग्जाम्पल दिया है, उसमें आपको क्लैरिटी मिल जाएगी कि एग्जीक्यूशन स्टार्ट एड्रेस क्या है। लेकिन हमने बाइनरी Program में भी देखा है कि उसमें हमें लिंकर को कॉल करते वक्त हमें क्या लगता है, एग्जीक्यूशन स्टार्ट एड्रेस भी लगता है। ठीक है, मतलब एक फील्ड होता है वहाँ पे, देना या ना देना वो प्रोग्रामर पे डिपेंड है। ठीक है, ओके, नेक्स्ट देखिए Program. सेकंड फील्ड है हमारा program. This is the machine language program corresponding to the original program. ठीक है, आपको पता है आपका object module मतलब क्या है, आपका मशीन इंस्ट्रक्शन फॉर्मेट होता है। ठीक है, तो इसमें एक फील्ड किसका होगा आपके Program का होगा। ठीक है, मतलब आपका जो ओरिजिनल Program है असेंबली लैंग्वेज का, उसे हमने किस में करना होता है कन्वर्ट मशीन लैंग्वेज में, तो वो फॉर्म किस में होता है, इस Program नाम के इस कंपोनेंट में होता है। ठीक है, this is the machine language program corresponding to original program. ठीक है, मतलब ओरिजिनल Program का ही क्या होता है, करस्पॉन्डिंग मशीन कोड होता है। यहाँ पे देखिए थर्ड है हमारा relocation table. Relocation table, यहाँ पे देखिए Relocation table. ठीक है, इसको हम, इसका नाम है Relocation table. ठीक है, यहाँ पे देखिए this table describes this set of instruction requiring relocation in program and each entry has a single field. ठीक है, यहाँ पे देखिए इसमें क्या और डिस्क्राइब किया जाता है आपके इंस्ट्रक्शन, जो भी आपके सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन है जिन्हें relocation की ज़रूरत है इन Program. ठीक है, तो वो फील्ड क्या होते हैं इसमें आते हैं and each entry has a single field. ठीक है, मतलब एक ही लाइन में क्या होती है, सिर्फ एक ही इंस्ट्रक्शन की एंट्री होती है। फॉर एग्जांपल हमने रीड ए यूज़ किया था। ठीक है, रीड ए का हमें एड्रेस लग रहा था, relocation लग रहा था, और ए कहाँ पे डिफाइन था आपका 540 एड्रेस पे क्या था, ए डिफाइन था, तब उसे क्या लगता है, relocation लगता है। ठीक है, इसका सेपरेट एग्जाम्पल लिया है हमने नीचे, उसमें मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। ठीक है, नेक्स्ट है आपका यहाँ पे देखिए ट्रांसलेटेड एड्रेस। ट्रांसलेटेड एड्रेस ये टर्म क्या है, translated address of an address sensitive instruction. ठीक है, आपको पता है ट्रांसलेटेड एड्रेस मतलब आपके जो भी वो एड्रेस होते थे 540, 541, वो सभी क्या थे आपके ट्रांसलेटेड एड्रेस थे। किसके, एड्रेस सेंसिटिव इंस्ट्रक्शन के। जिस इंस्ट्रक्शन को आपको क्या लग रहा है, एड्रेस सेंसिटिव इंस्ट्रक्शन है, मतलब जो एड्रेस पे काम करते हैं उन एड्रेस में क्या होता है, ट्रांसलेटेड एड्रेस होता है। ठीक है, मतलब जनरली हम क्या देते हैं, जो जनरल एड्रेस देते हैं वही आपके क्या होते हैं, ट्रांसलेटेड एड्रेस होते हैं। ठीक है, ये आपको पता है। और लिंक एड्रेस हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, लिंक टाइम लिंक ओरिजिन से हम क्या करते थे, ट्रांसलेटेड ओरिजिन माइनस करके हम ट्रांसलेटेड एड्रेस में ऐड कर देते थे, जिससे उसका लिंक टाइम एड्रेस निकल जाता था। ठीक है, फॉर्मूलाज आपको पता है। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट है आपका Linking table. Linking table क्या है, LINK table. ठीक है, कैपिटल में इस टेबल को क्या किया जाता है, डिनोट किया जाता है। नेक्स्ट देखिए this table contains information concerning the public definition and external references of the program. The table has three field. ठीक है, यहाँ पे देखिए इसमें दो क्या होते हैं, इंफॉर्मेशन होते हैं। ठीक है, कंटेंट्स इंफॉर्मेशन। यहाँ पे देखिए पब्लिक डेफिनेशन की और एक्सटर्नल रेफरेंस की। ठीक है, मतलब आपके Linking table में क्या होता है, public definition and external references होते हैं Program के। ठीक है, यहाँ पे देखिए ये तीन फील्ड में डिवाइड होती है। ठीक है, कौन सी कौन सी, यहाँ पे देखिए फर्स्ट है सिम्बॉल। सिम्बॉल मतलब उसका क्या होता है, सिम्बॉलिक नेम होता है। ठीक है, सेकंड फील्ड है उसका टाइप। टाइप मतलब क्या है, PD and EXT। ठीक है, PD indicating public definition, PD मतलब आपका पब्लिक डेफिनेशन होता है और EXT मतलब क्या होता है, एक्सटर्नल रेफरेंस। ठीक है, मतलब ये शॉर्ट फॉर्म हम लिखते हैं टेबल क्रिएट करते वक्त। ठीक है, और थर्ड देखिए ट्रांसलेटेड एड्रेस। ठीक है, for public definition this is the address of the first memory word allocated to the symbol. For external reference it is address of the memory word which is required to contain the address of the symbol. ठीक है, यहाँ पे देखिए पब्लिक डेफिनेशन के लिए क्या एड्रेस होता है आपका, फर्स्ट मेमोरी वर्ड होता है। ठीक है, मतलब अगर किसी सिंबल का एड्रेस, अगर ऐसा कोई सिंबल है जिसको क्या लग रही है, डिक्लेयर स्टोरेज हमने अगर 20 डिफाइन कर दिया होगा तो उसे क्या लग रहा है, 20 मेमोरी ब्लॉक्स के एड्रेस लग रहे हैं, लेकिन हम किसे पॉइंट करेंगे, सिर्फ पब्लिक डेफिनेशन में हम किसे पॉइंट करेंगे, सिर्फ फर्स्ट एड्रेस को, ठीक है। समझ में आ रहा है, first memory word allocated to the symbol, ठीक है। उस सिंबल को जो भी एलोकेट किया है एड्रेस, उसका फर्स्ट मेमोरी वर्ड ही हम क्या करते हैं, कंसिडर करते हैं, ठीक है, मतलब स्टार्टिंग का एड्रेस। और नेक्स्ट देखिए एक्सटर्नल रेफरेंसेस मतलब क्या है, address of the memory word which is required to contain the address of the symbol, ठीक है, address of the memory word, ठीक है, मतलब एक्सटर्नल रेफरेंस जहाँ पे हमने यूज किया है वो इंस्ट्रक्शन का एड्रेस, ठीक है। ओके, हम यहाँ पे एग्जाम्पल देखेंगे, उससे आपको क्लैरिटी मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल, यहाँ पे consider the assembly language program, यहाँ पे देखिए फिगर Program पी, ठीक है। Program पी हमने पिछले वीडियो में देखा है, आप चाहे तो यहाँ पे साइड पे लिख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको मैं डायरेक्टली बताता हूँ कि क्या होता है उसमें, कौन से कौन से टेबल कैसे कैसे जनरेट होते हैं। यहाँ पे देखिए program P, the object module of the program contains the following information, ठीक है। उसके object module में क्या होंगे, ये फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन होंगी। पहली देखिए ट्रांसलेटेड ओरिजिन, ट्रांसलेटेड ओरिजिन मैंने आपको बताया था जो स्टार्टिंग का एड्रेस होता है, हमने स्टार्ट 500 किया था, इस वजह से 500 क्या है हमारा उस Program का, Program पी का क्या है, ट्रांसलेटेड ओरिजिन है। नेक्स्ट देखिए उसकी साइज, साइज कितनी थी आपको पता है, 42 वर्ड्स थे, ठीक है। 500 से लेके 541 तक क्या हो रहा था, एग्जीक्यूट हो रहा था, मतलब 42 वर्ड्स, ये क्या हो गई उसकी साइज। नेक्स्ट देखिए एग्जीक्यूशन स्टार्ट एड्रेस, ठीक है। ये फील्ड क्या होता है, बाय डिफॉल्ट हम क्या करते हैं, मतलब क्या लेते हैं, जो हमारा ट्रांसलेटेड ओरिजिन है, ठीक है, वही हम क्या करते हैं यहाँ पे कंसिडर करते हैं, मतलब 500 क्या होगा आपका एग्जीक्यूशन स्टार्ट एड्रेस। और ये फील्ड हमें कहाँ लगता है, आगे लगता है हमारे लिंकर को देने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट देखिए बी, बी क्या है आपका, machine language instruction are shown in figure program P, ठीक है। मशीन लैंग्वेज इंस्ट्रक्शन आप डायरेक्टली लिख सकते हैं, ठीक है। मशीन लैंग्वेज इंस्ट्रक्शन का टेबल आप डायरेक्टली लिख सकते हैं। कैसे, मैंने राइट साइड को दिया है Program के, ठीक है, 0 9 0 540, ठीक है, रीड ए के लिए। और ऐसे हमने क्या किए हैं, बहुत सारे इंस्ट्रक्शन दिए हैं, सिर्फ आपके स्टार्ट और एंड को और डिक्लेयर स्टोरेज को इंस्ट्रक्शन नहीं होते, मतलब मशीन कोड जनरेट नहीं होता, बाकी के सभी मैंने वहाँ पे क्या किए हैं, दिए हैं, ठीक है। आप वहाँ से क्या कर सकते हैं, यहाँ पे कॉपी कर सकते हैं। Machine language instruction are shown in program P, ठीक है। नेक्स्ट देखिए सी है हमारा Relocation table. यहाँ पे देखिए relocation को किसकी, कौन से कौन से ऐसे इंस्ट्रक्शन है जिसको relocation की ज़रूरत पड़ रही है। यहाँ पे देखिए 500 मेमोरी, यहाँ पे देखिए 500 अगर हमने देखा ट्रांसलेशन एड्रेस, तो यहाँ पे 500 किसका है आपका, रीड ए का है, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको समझने के लिए लिख देता हूँ, रीड ए का है, और ए का आपको क्या लगेगा, relocation लगेगा, क्योंकि ए कहाँ पे डिफाइन है, आपके नीचे डिफाइन है डिक्लेयर स्टोरेज करके, ठीक है। रीड ए करके यहाँ पे ए कैपिटल में होगा, ठीक है। Program में आप चाहे तो देख सकते हैं। और यहाँ पे देखिए 538, 538 किसका है आपका, लूप का इंस्ट्रक्शन है, ठीक है। लूप का क्या है यहाँ पे इंस्ट्रक्शन है, ब्रांच ऑन कंडीशन है, और यहाँ पे एनी दिया है, और एनी के बाद कहाँ पे जंप हो रहा है, लूप पे जंप हो रहा है, ठीक है। लूप मतलब क्या है, सिंबल है जिसका क्या है हमने नीचे डिफाइन किया है, तो यहाँ पर भी क्या लगेगा आपको, relocation लगेगा, ठीक है। समझ में आ रहा है, 500 एंड 538। और नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका Linking table. Linking table में क्या होगा, यहाँ पे मैंने बताया था आपको तीन फील्ड होते हैं, symbol, type and translation address. ये क्या है, सिंबल है, ये क्या है आपका टाइप है, और ये क्या है, ट्रांसलेशन एड्रेस है, ठीक है। सिंबल देखिए, अल्फा क्या है, एक्सटर्नल सिंबल है, इस वजह से EXT लिखा है, एक्सटर्नल रेफरेंस है। और उसके बाद देखिए 518 उसका क्या है, एड्रेस है, मतलब वो कहाँ पे यूज़ किया है, ठीक है। मूव टू रजिस्टर लिया है हमने और 1 करके क्या लिया है हमने, अल्फा लिखा है, ठीक है। जो भी इंस्ट्रक्शन होगी उसकी, तो वो किस एड्रेस पे एग्जीक्यूट हो रही है, 518 पे, इस वजह से जहाँ पे यूज़ किया है हमने अल्फा वो एड्रेस दिया है। नेक्स्ट देखिए मैक्स, मैक्स क्या है आपका, EXT यानी एक्सटर्नल रेफरेंस वेरिएबल है, इस वजह से यहाँ पे EXT लिखा है, मतलब उसका टाइप है EXT, और वो 519 पे यूज़ किया है, ठीक है, मतलब 518 के नीचे ही हमने यूज़ किया है। समथिंग हमने branch on condition comma any comma क्या लिखा है यहाँ पे, मैक्स लिखा है, ठीक है। आप इंस्ट्रक्शन देख लीजिए Program में, यहाँ पे हमने उसका ट्रांसलेशन एड्रेस जो है वो यहाँ पे क्या किया है, लिखा है। ओके, और उसके बाद देखिए आपका लास्ट का देखिए टोटल। टोटल क्या है, हमने पब्लिकली डिफाइन किया है, मतलब एंट्री से हमने डिफाइन किया है स्टार्टिंग ऑफ the program में, इस वजह से यहाँ पे PD लिखा है। और वो कहाँ पे हमने यूज़ किया है, मतलब ये कहाँ पे डिफाइन किया है सॉरी, तो वो इंस्ट्रक्शन का एड्रेस हम यहाँ पे लिख रहे हैं, ठीक है। डिफाइन मतलब हमने डिक्लेयर स्टोरेज कहाँ पे किया है, 541 पे किया है। तो इसका ट्रांसलेशन एड्रेस, सिंबल का ट्रांसलेशन एड्रेस, मतलब सिंबल का एड्रेस क्या होता है जनरली, जहाँ पे हम वो डिफाइन करते हैं, ठीक है। इस वजह से यहाँ पे क्या आया है, 541 आया है, ठीक है। यहाँ पे एक बात याद रखिए कि आपका लूप जो सिंबल है वो क्या नहीं है आपका, पब्लिकली डिफाइन नहीं है, इस वजह से हमने Linking table में उसे कंसिडर नहीं किया है, ठीक है। मतलब एंट्री इस कीवर्ड से हमने डिफाइन नहीं किया है लूप, यानी एंट्री से हमने पब्लिकली उसे डिफाइन नहीं किया है, इस वजह से इस Linking table में हमने उसे ऐड नहीं किया है, क्योंकि Linking table में आपको पता है पब्लिक डेफिनेशन और एक्सटर्नल रेफरेंसेस, यही दो क्या होते हैं, आते हैं, ठीक है। यहाँ पे है उसका सिंबॉलिक नेम, यहाँ पे है टाइप, और यहाँ पे उसका ट्रांसलेशन एड्रेस, ठीक है। ओके, I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। इसके बाद देखेंगे हम relocatability ऑफ the program, ठीक है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा relocatability ऑफ Program, ठीक है। यहाँ पे देखिए, we can classify program depending on the manner in which a program can modify और मॉडिफाई इटसेल्फ, ठीक है। यहाँ पे देखिए तीन मैनर में आपका Program क्या होता है, डिवाइड हो सकता है, ठीक है। Program कैसे मॉडिफाई हुआ है, मतलब खुद से मॉडिफाई हुआ है या किसी ने किया है, ठीक है। मतलब मॉडिफाई हुआ है मतलब प्रोसेसिंग के वक्त मॉडिफाई हुआ है, एग्जीक्यूशन के वक्त, या खुद से ही मॉडिफाई हो रहा है टू एग्जीक्यूट, मतलब एग्जीक्यूशन के वक्त। यहाँ पे देखिए from a given load origin, ठीक है, जो हम लोड ओरिजिन देते हैं, मतलब आपका Program एग्जीक्यूशन के वक्त क्या होता है, लोड ओरिजिन आपका लोड करता है, ठीक है, फॉर इनटू फॉलोइंग कैटेगरीज, ठीक है। मतलब तीन पार्ट में उसका एग्जीक्यूशन क्या कर सकता है, वेरी हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए फर्स्ट है आपका Non relocatable program, second है आपका Relocatable program, और थर्ड है आपका self relocating program, ठीक है। फर्स्ट हम देखेंगे Non relocatable program.
ठीक है, यहाँ पे देखिए it is a one which can not be made to execute in any area of storage other than the area starting on its translation origin. ठीक है, इस स्टेटमेंट का क्या मीनिंग है कि आपका Program क्या होता है, किसी भी एरिया से एग्जीक्यूट नहीं करता है स्टोरेज में, बजाय किसके, मतलब किससे होता है डायरेक्टली आपके ट्रांसलेशन ओरिजिन एड्रेस से ही क्या होता है आपका Program एग्जीक्यूट करना स्टार्ट करता है। मतलब हम स्टार्ट 500 अगर दे दिया तो 500 क्या हो जाएगा आपका ट्रांसलेटेड ओरिजिन, तो उसी से डायरेक्टली क्या होता है Program एग्जीक्यूट होता है, किसी और एरिया से नहीं होता। ठीक है, सेकंड देखिए, non relocatability is a term defined as a result of address sensitive of present code which is lacking information of. ठीक है, यहाँ पे देखिए नॉन relocatability ये क्या है, ऐसी टर्म है जो किससे इंस्पायर्ड है, मतलब किसके रिजल्ट से क्या होती है यहाँ पे बनाई जाती है, मतलब बनती है आपके एड्रेस सेंसिटिव प्रेजेंट कोड। ठीक है, जो क्या करती है लैक इंफॉर्मेशन करती है, मतलब क्या है मतलब कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन है जिनमें ये क्या करती है लैक करती है एड्रेस सेंसिटिव में। ठीक है, मतलब कहाँ पे लैक करती है, यहाँ पे देखिए फर्स्ट है which part of the program are address sensitive. ठीक है, मतलब नॉन relocatability ये टर्म में क्या होता है एड्रेस सेंसिटिव प्रेजेंट कोड होते हैं जो क्या करते हैं लैक करते हैं, मतलब उनकी इंफॉर्मेशन इनडायरेक्टली क्या होती है प्रेजेंट नहीं होती है। ठीक है, यहाँ पे देखिए which part of the program are address sensitive, ये हमें मालूम नहीं होता है, लैक करता है मतलब ये हमें मालूम नहीं होता है, और in which manner they are execute. ठीक है, मतलब कौन से मैनर में एग्जीक्यूट हो रहे हैं वो भी हमें मालूम नहीं होता है। मतलब in short address sensitive program के बारे में हमें इंफॉर्मेशन नहीं होती है। ठीक है, इनकम्प्लीट होती है। ठीक है, लैकिंग मतलब क्या है, इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन होती है। नेक्स्ट देखिए example, we may face problem as we can't understand which instruction is address sensitive and which are data instruction. ठीक है, मैंने अभी बताया कि कौन से एड्रेस सेंसिटिव इंस्ट्रक्शन है वो हमें मालूम नहीं होता है और डेटा इंस्ट्रक्शन कौन से है वो भी हमें मालूम नहीं होता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए as relocation is feasible only if relevant information regarding address sensitive of program is available. ठीक है, यहाँ पे देखिए relocation मतलब क्या होता है, relocation ऐसी कंसेप्ट है जिसमें क्या होते हैं जो कब फिजिबल होता है, मतलब कब आपका ऑकर हो सकता है। ठीक है, मतलब सक्सेसफुली हम कब relocation कर सकते हैं, ओनली आपकी कब होगी address sensitive instruction of program क्या होंगे आपके अवेलेबल होंगे, तभी हम क्या कर सकते हैं relocation सक्सेसफुली एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ठीक है, अब program which does not contain such information is non relocatable. ठीक है, ऐसे ऐसे Program जिनमें relocation इंफॉर्मेशन नहीं है उन्हें हम डायरेक्टली क्या कह सकते हैं नॉन relocatable program. ठीक है, मतलब इसके नाम में ही इसका मीनिंग है नॉन relocatable program, मतलब इनमें रिलोकेटेबल इंफॉर्मेशन मतलब relocation की इंफॉर्मेशन नहीं होती। यहाँ पे देखिए in this case load time origin is equals to translated origin. यहाँ पे देखिए आपका ट्रांसलेशन ओरिजिन मतलब Program जिससे स्टार्ट किया है वो ओरिजिन और आपका लोड ओरिजिन मतलब जहाँ पे एग्जीक्यूट हो रहा है वो क्या होता है सेम होता है। Also link address is same. ठीक है, मतलब आपके सभी एड्रेस क्या होते हैं सेम होते हैं। एज Program कांट रिलोकेट। ठीक है, अब ये सेम क्यों होते हैं अगर relocation नहीं होगा। relocation मतलब सिंपली क्या होता है, Changing address of program from one memory location to another. ठीक है, मतलब changing of memory address is nothing but relocation. अब relocation ही नहीं होगा तो सभी एड्रेस क्या होंगे आपके, सेम होंगे। ठीक है, यहाँ पे देखिए सभी एड्रेस सेम होते हैं, किस वजह से सेम हो जाते हैं, relocation नहीं होने की वजह से। और लास्ट का देखिए absolute loader used for loading. ठीक है, ठीक है, आपको पता है लिंक एड्रेस और लोड एड्रेस आपका अगर सेम होगा, इक्वल्स होगा तो आप एब्सोल्यूट लोडर यूज करते हैं। ठीक है, हमने पिछले वीडियो में देखा है। ठीक है, एग्जाम्पल देखिए, example of non relocatable program is क्या है, .com file. ठीक है, .com क्या है, फाइल फॉर्मेट है एक ऑन डॉस। डॉस क्या है आपकी ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसपे क्या होता है ये फाइल फॉर्मेट होता है, जो क्या होती है Non relocatable program files होती है। ठीक है, ओके, I hope आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, ओके, नेक्स्ट पॉइंट है आपका, सेकंड पॉइंट है यहाँ पे देखिए Relocatable program. ठीक है, Relocatable program यहाँ पे देखिए, in relocatable program is a unit which has load address and appropriate information used for relocation purpose. ठीक है, यहाँ पे देखिए रिलोकेटिंग Program में क्या होता है, Relocatable program में आपका लोड एड्रेस होता है एंड अप्रोप्रिएट इंफॉर्मेशन होती है relocation पर्पज के लिए। मतलब relocation इंफॉर्मेशन इसमें क्या होती है, सिंपली प्रेजेंट होती है, जो हमारे Non relocatable program में नहीं थी। यहाँ पे देखिए this program contain information of address sensitive instruction. ठीक है, और आपको पता है कि relocation कैसे परफॉर्म किया जाता है, आपके एड्रेस सेंसिटिव इंस्ट्रक्शन में परफॉर्म किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए using relocatable information program can be loaded at different locations other than translation time origin. ठीक है, पिछले कंसेप्ट में क्या था, हमने ट्रांसलेशन टाइम ही क्या किया था, लिंक टाइम को दिया था और ओरिजिन टाइम को भी दिया था, मतलब सभी टाइम क्या थे हमारे सेम थे। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, relocation इंफॉर्मेशन होने की वजह से यहाँ पे डिफरेंट लोकेशन पे हम क्या कर सकते हैं, प्रोग्राम लोड कर सकते हैं rather than translation time origin. ठीक है, ये टाइम छोड़ के हम दूसरे टाइम पे भी क्या कर सकते हैं, मतलब एड्रेस पे हम क्या कर सकते हैं, आपका प्रोग्राम लोड कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए at relocation of program the relocation part is added to the address part of the address sensitive instruction. ठीक है, यहाँ पे देखिए relocation Program में क्या होता है कि आपके relocation पार्ट क्या होता है, ऐड होता है। ऑब्वियसली क्या होगा, relocation आ रहा है, इस वजह से relocation का पार्ट भी हमें क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा, जो कहाँ पे होता है, address part of address sensitive instruction. ठीक है, जो एड्रेस पार्ट में होता है आपके एड्रेस सेंसिटिव इंस्ट्रक्शन में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए this process is generally done by operating system and output which performs relocation is called linkage editor relocating loader. ठीक है, यहाँ पे देखिए ये प्रोसेस जनरली कौन परफॉर्म करता है, आपका ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक है, प्रोग्राम इटसेल्फ नहीं परफॉर्म करता। ठीक है, यहाँ पे देखिए ये प्रोसेस आपकी परफॉर्म की जाती है ऑपरेटिंग सिस्टम की मदद से एंड आउटपुट क्या होता है, परफॉर्म होता है आपका relocation is called linkage editor relocating loader. ठीक है, मतलब आपका आउटपुट कौन परफॉर्म करता है आपका relocation का, लिंकेज एडिटर रिलोकेटिंग लोडर। ठीक है, यहाँ पे देखिए लिंकेज एडिटर क्या करता है, आपका आउटपुट परफॉर्म करता है, मतलब एग्जीक्यूशन करता है। ओके, नेक्स्ट देखिए, the need of linkage editor is to modify all existing address sensitive instruction using relocatable information of a program in it. ठीक है, लिंकेज एडिटर की नीड क्यों है हमें, क्योंकि हमें मॉडिफाई करना पड़ता है एग्जिस्टिंग एड्रेस सेंसिटिव इंस्ट्रक्शन को, किससे, relocatable इंफॉर्मेशन से। फॉर एग्जांपल अगर हमने यहाँ पे रीड ए लिखा है और ए कहाँ पे डिफाइन है आपका 514 पे, तो ए के लिए हमें 514 क्या करनी पड़ेगा, एड्रेस वहाँ पे लिखना पड़ेगा। एड्रेस सेंसिटिव इंस्ट्रक्शन है जिसमें हमें relocation करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये कौन परफॉर्म करता है आपका linkage editor, which is perform by the operating system. ठीक है, ओके, यहाँ पे देखिए फॉर एग्जांपल .exe file on DOS। ठीक है, .exe file क्या करती है आपका Relocatable program होता है। ठीक है, DOS में मतलब DOS में। नेक्स्ट देखिए, the size of relocatable program is larger than non relocatable program. ठीक है, आपका Relocatable program की साइज उसके पहले जो हमने कंसेप्ट देखी थी Non relocatable program से क्या होती है, लार्जर होती है। अब क्यों लार्जर होगी, ऑब्वियसली उसमें क्या होती है, Relocatable इंफॉर्मेशन होती है। तो एक टेबल मतलब एक इंफॉर्मेशन क्या होगी यहाँ पे ऐड हो जाएगी, इस वजह से वो Program भी क्या हो जाएगा, साइज में लार्जर हो जाएगा। ठीक है, ओके, I hope आपको ये कंसेप्ट समझ में आ गए होंगी। इसमें क्या होता है, Relocatable इंफॉर्मेशन क्या होती है, ऐड होती है। लास्ट वाला हम देखेंगे सेल्फ रिलोकेटिंग Program. ठीक है, ओके, लास्ट पॉइंट है हमारा सेल्फ Relocatable program. ठीक है, थर्ड पॉइंट है यहाँ पे देखिए, a program which performs relocation of its own address sensitive instruction is name as self relocatable program. ठीक है, इसके नाम में ही इसका मीनिंग है, सेल्फ Relocatable program मतलब क्या है, जो खुद के एड्रेस सेंसिटिव इंस्ट्रक्शन क्या करता है, खुद रिलोकेट करता है। ठीक है, ओके, मतलब ये Program खुद से ही क्या करता है, relocation परफॉर्म करता है। नेक्स्ट देखिए, a task of relocating itself is on the relocating logic. ठीक है, यहाँ पे देखिए मैंने तीन डायग्राम लिखे हैं। यहाँ पे फर्स्ट डायग्राम है आपकी नॉन relocation Program की ए, उसके बाद बी देखिए relocation Program की है, और थर्ड देखिए सेल्फ Relocatable program की। ठीक है, यहाँ पे देखिए सेल्फ रिलोकेटिंग Program में क्या होता है, यहाँ पे आपको रिलोकेटिंग लॉजिक दिया जाता है। ठीक है, रिलोकेटिंग लॉजिक में क्या होता है, relocation इटसेल्फ परफॉर्म होता है। ठीक है, इस वजह से इसमें इससे एरो दिया है आपके Program प्लस डेटा को और relocation इंफॉर्मेशन को, क्योंकि ये क्या करता है, कंट्रोल करता है आपका program data and relocation information. ठीक है, नेक्स्ट देखिए, this code also has a table of information related to address sensitive instruction called as relocation information. ठीक है, और थर्ड फील्ड होता है इसका relocation इंफॉर्मेशन। ठीक है, लॉजिक के बाद क्या होता है, इंफॉर्मेशन। और यहाँ पे देखिए, a start of relocating logic address is always specified as execution start address of any program। ठीक है, आपको पता है कि रिलोकेटिंग लॉजिक एड्रेस ये कहा क्या होता है आपका execution start address of the any program होता है। ठीक है, और बाय डिफॉल्ट हम क्या करते हैं, जो आपका ट्रांसलेशन ओरिजिन है 500, वही हम एग्जीक्यूशन को स्टार्ट एड्रेस को देते हैं, जो हम किसे देते हैं, relocation लॉजिक को देते हैं। ठीक है, मतलब इसका स्टार्ट एड्रेस मतलब आपका क्या है, एग्जीक्यूशन स्टार्ट एड्रेस है। ठीक है, ओके, नेक्स्ट देखिए, by making use of relocating logic and all information related to address sensitive instruction it performs relocation by itself. ठीक है, मैंने अभी बताया आपको रिलोकेटिंग लॉजिक की मदद से and all information related to address sensitive instruction. ठीक है, एड्रेस सेंसिटिव इंस्ट्रक्शंस के रिलेटेड मतलब relocation लॉजिक की मदद से, relocation इंफॉर्मेशन की मदद से क्या परफॉर्म करता है ये, relocation बाय इटसेल्फ। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इटसेल्फ क्या करता है, परफॉर्म करता है। नेक्स्ट देखिए, after relocation of program execution control is transfer. ठीक है, यहाँ पे देखिए program relocation कंप्लीट होने के बाद, मतलब program relocation होने के बाद क्या होता है, एग्जीक्यूशन कंट्रोल क्या होता है, ट्रांसफर हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, commonly used compilers like TC, उसके बाद देखिए फोरट्रॉन और कोबॉल। यहाँ पे देखिए in multi user system contain code for self relocation. ठीक है, यहाँ पे देखिए कुछ कंपाइलर्स के नाम दिए हैं, TC, Fortran, COBOL. ये क्या है, multi user system contain code अगर हमें सेल्फ रिलोकेट करना है। ठीक है, मल्टी यूजर सिस्टम में अगर हमें कोड सेल्फ रिलोकेट करना है तो कॉमनली हम ये यूज़ करते हैं। ठीक है, self relocatable program are useful for operating system point of view in multi user और टाइम शेयरिंग सिस्टम। ठीक है, ये क्या है, ये सेल्फ Relocatable program कहाँ पे ज़्यादा यूजफुल होते हैं आपके, जहाँ पे हम क्या करते हैं मल्टी यूज़र सिस्टम या टाइम शेयरिंग इन्वायरमेंट जहाँ पे यूज़ करते हैं। ठीक है, अगर आप मैंने मल्टी यूज़र सिस्टम यूज़ किया है तो आपको पता होगा मल्टी यूज़र सिस्टम में क्या होते हैं, एन नंबर ऑफ यूज़र्स होते हैं। ठीक है, मतलब यहाँ पे देखिए n number of users क्या होते हैं, एक ही सिस्टम में हमारे ऐड होते हैं, और एन नंबर ऑफ यूज़र्स क्या हो सकते हैं, एट ए टाइम एक्सेस कर सकते हैं आपका कोई Program या डेटा। तो आप ऐसा कंसिडर कीजिए कि एन नंबर ऑफ यूज़र क्या कर रहे हैं, एक Program रन कर रहे हैं। तो एक Program रन करने के वक्त अगर हम Non relocatable program होगा, वो अगर Program आपका Non relocatable होगा तो एन नंबर ऑफ कॉपीज क्या होगी आपकी मेमोरी में यहाँ पे क्रिएट होगी for n number of users. ठीक है, एन यूजर के लिए एन कॉपीज क्रिएट होगी और उसका कोड क्या होगा फिर बाद में जनरेट होगा, क्योंकि यहाँ पे relocation नहीं होता है। ठीक है, मतलब हर बार क्या होगा Program में आपके मेमोरी में क्या होगा, सपोज एक 100 से स्टार्ट होगा, दूसरा Program 200 से होगा, तीसरा Program 400 से होगा। ठीक है, ऐसा करके आपको क्या होगा, एन नंबर ऑफ कॉपीज क्या होगी Program की क्रिएट होगी। लेकिन यहाँ पे देखिए सेकंड को देखिए, relocation Program में क्या होगा, Relocatable program में यहाँ पे relocation इंफॉर्मेशन होती है, इस वजह से एक ही कॉपी आपकी क्या होगी, क्रिएट होगी। ठीक है, यहाँ पे देखिए एक ही कॉपी आपकी क्रिएट होगी और उसे हम क्या करेंगे, सिर्फ एड्रेस अलग अलग देंगे, क्योंकि अगर इस मतलब एक Program में यहाँ पे एक यूज़र ने अगर यहाँ पे कोई इनपुट दिया है, दूसरा यूज़र दूसरा इनपुट देगा, तो हर बार क्या करेगा वो सिर्फ relocation करेगा, आपका कॉपी एक ही रहेगी Program की, सिर्फ क्या होगा यहाँ पे relocation होगा। लेकिन यहाँ पे एक डिसएडवांटेज है कि लिंकेज एडिटर क्या होगा, हर बार यहाँ पे हमें कॉल करना पड़ेगा। ठीक है, हर यूज़र के लिए हर एक क्या होगा यहाँ पे हर बार एक लिंकेज एडिटर लगेगा, जिसकी मदद से आपका Program क्या हो सकता है, बहुत बड़ा हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे सेल्फ Relocatable program क्या है यहाँ पे बेस्ट है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए N number of user के लिए सिर्फ एक ही कॉपी आपकी मेमोरी में क्रिएट होगी, प्लस आपको लिंकेज एडिटर की ज़रूरत नहीं होती सेल्फ Relocatable program में, ठीक है। लिंकेज एडिटर आपको पता है ऑपरेटिंग सिस्टम सपोर्ट करती है, मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम का लिंकेज एडिटर क्या करता है, आपका Program एग्जीक्यूशन में मदद करता है। लेकिन ये खुद Program क्या करता है, खुद से एग्जीक्यूट होता है, मतलब खुद से relocation करता है, इस वजह से लिंकेज एडिटर की यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं होती। और ऑब्वियसली आपका Program क्या होगा, फिर स्मॉल होगा, सिर्फ एक ही Program की कॉपी आपको लगेगी और हर बार क्या होगा, relocation होगा as respect to the program, ठीक है। यूज़र के अनुसार क्या होगा, डायरेक्टली program relocation होगा और लिंकेज एडिटर की भी कोई ज़रूरत नहीं होती, इस वजह से ये क्या है, बेस्ट केस हो गया आपकी Program एग्जीक्यूशन के लिए सेल्फ Relocatable program, ठीक है। समझ में आ रहा है? ओके, तो I hope ये कंसेप्ट आपको समझ में आ गए होंगी। यहाँ पे देखिए, this program can execute in any area of memory, ठीक है। मैंने अभी बताया कि n number of user n number of memory में क्या कर सकते हैं, रन कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन एक ही कॉपी से हम क्या कर सकते हैं, एन नंबर ऑफ एरिया पे क्या कर सकते हैं, एग्जीक्यूट कर सकते हैं, ठीक है। इतना डीप में नहीं है आपको, लेकिन आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। Thank you.